अबरिश जो दादा साईं के साथ बैठी थी, अबीहा का मैसेज मिलते ही हैरान से उठकर हवेली से बाहर आ गई थी, क्योंकि इसने बहुत ज़रूरी बात करने का बोला था और फ़ौरन आने का कहा, जिस पर वो परेशान हो गई थी, इसलिए फ़ौरन आ गई। लेकिन बाहर लॉन में कोई भी मौजूद नहीं था। लेकिन फिर इसकी नज़र लॉन में एक तरफ रखी कुर्सियों पर बैठे ज़ारिब शाह पर पड़ी थी, जिसे देखती वो घबराती फ़ौरन पलटने लगी जब ज़ारिब ने इसे पीछे से पुकारा था, रुके अबरिश, हमें आपसे ज़रूरी बात करनी है। वो जो इसे लॉन में बैठे देखकर वापस जाने लगी थी, इसके बुलाने पर आंखें बंद करती अपने डर को दिल में दबाती एक लंबी सांस खींचकर खुद को पुरसुकून करते हुए थोड़ा करीब चली आई, लेकिन फिर बैठे या ना बैठे इस कश्मकश में पड़कर अपनी उंगलियां चटखाने लगी। बैठ जाएं। इसकी झिझक को समझते हुए ज़ारिब ने खुद ही इसकी परेशानी दूर कर दी थी, जिस पर वो सर हिलाती बैठ गई। इसे सवालिया नज़रों से देखने लगी। देखें अबरिश, शादी एक दो पल या कुछ साल साथ गुजार लेने का नाम नहीं है, ये उम्र भर का साथ होता है और अगर आपको ये रिश्ता कबूल नहीं है तो आप अब भी हमें बता सकती हैं। दादा साईं से हम खुद बात कर लेंगे। इसके मासूम चेहरे की तरफ देखते वो नरमी से गोया हुआ, जबकि इसकी बात सुनकर अबरिश ने चेहरा ऊपर उठाते अपने सामने बैठे इस वजाहत के शाहकार को देखा था। कितना खूबसूरत था वो। अगर अबरिश इसकी हकीकत ना जानती होती तो हर आम लड़की की तरह अपनी किस्मत पर रश्क करती, लेकिन इस वक्त इसकी बात सुनकर इसे ज़ारिब पर शदीद गुस्सा आया था। वेल डन मिस्टर ज़ारिब शाह, कितना अच्छा दिखावा कर लेते हैं आप। ये सब बातें करके मुझ पर क्या जाहिर करना चाहते हैं कि आप कितने अच्छे और मेहरबान इंसान हैं। बट सॉरी टू से, मैं आपको बता दूं, मुझ पर आपकी इन बातों का कोई असर नहीं होने वाला, क्योंकि मैं आपकी हकीकत से अच्छी तरह वाकिफ़ हूँ। वो इस पर काटदार नज़रें डालती इस्तिज़ाइया लहजे में बोली थी, जबकि इसकी बात सुनकर ज़ारिब की पेशानी पर वाज़ेह बल पड़े थे। क्या मतलब है आपका? कौन सी हकीकत की बात कर रही हैं? यही कि आप कितने बड़े झूठे, मुनाफिक और दरिंदा सिफ्त इंसान हैं। दूसरों के सामने अपने चेहरे पर कैसे अच्छाई का निकाब ओढ़े रखते हैं और हकीकत में आप एक ज़ालिम जाबर, बेरहम बेहिस और कातिल हैं, जिसकी नज़र में दूसरों की ज़िंदगी की कोई अहमियत नहीं। इसलिए तो किसी को भी ख़त्म करने का आपके बाएं हाथ का खेल है। इसके सवाल के जवाब में वो इस बार खड़ी होती बोली नहीं बल्कि फनकारी थी, जिसे सुनते ज़ारिब के चेहरे के तासुरात पल में सपाट हुए थे, जबकि गहरी सब्ज कांच सी आंखों में लहू उतर आया था। आपको पता भी है कि आप किससे और क्या बोल रही हैं?
आपका कहीं दिमाग वगैरह तो ख़राब नहीं हो गया? वो भी अपनी जगह से खड़ा होता ठंडे ठार लहजे में बोला था। बिल्कुल होश में हूँ और ये भी पता है किससे क्या कह रही हूँ। अपनी इन आँखों से देखा है आपको दूसरों की ज़िंदगी से खिलवाड़ करते हुए। इसका ठंडा लहजा सुनकर एक बार तो अब्रिश की रीढ़ की हड्डी में सनसनाहट सी हुई, लेकिन फिर खुद को कंपोज करती वो सर्द लहजे में बोली, अच्छा ऐसा क्या देखा है आपने? इसकी बात सुनकर अब के वो रिलैक्स अंदाज में जेब से सिगरेट निकालकर सुलगाता इस्तिज़ाइया बोला, जबकि चेहरे पर तंजिया मुस्कुराहट थी। एक मासूम इंसान की जान लेते हुए देखा है आपको बेरहमी से। इसकी मुस्कुराहट को देखते अब्रिश का दिल तो चाहा वो मुंह नोच ले इसका, लेकिन खुद को बेबस महसूस करते हुए सिर्फ चीख ही सकी, जबकि इसकी आंखों के साथ साथ लहजे में भी नमी घुली हुई थी। आहा, ये तो बहुत बड़ा राज पता चल गया आपको हमारा। आप तो बहुत बड़ा खतरा साबित हो सकती हैं हमारे लिए। तो फिर क्या करना चाहिए आपके साथ? वह सिगरेट का गहरा कश लेते धुआं इसके मुंह पर छोड़ता ज़ोमैनी अंदाज में बोला, जिसकी वजह अब्रिश की आंखों में फ़ौरन खौफ उतरा था। इसे अब महसूस हो रहा था कि इसने कितनी बड़ी गलती कर दी थी इसे सच बताकर, लेकिन अब क्या हो सकता था, क्योंकि अब तो तीर कमान से निकल चुका था। लेकिन हमारे ख्याल से आप इन सब के बारे में बहुत पहले से जानती हैं, सही कह रही हैं ना हम? इतना कहते रुक कर जैसे ज़ारिब ने इससे ताईद चाही थी, जिस पर अब्रिश ने इसकी आंखों में उतरती वहशत को देखते फ़ौरन हाँ में सर हिलाया था। तो जैसे आज तक इस राज को अपने दिल में दफन करके रखा था, आगे भी रखिए तो आपके लिए ही बेहतर होगा। वैसे तो कोई हमारा राज जाने हमें बिल्कुल पसंद नहीं, लेकिन राजदान आपके रूप में हो तो ऐसा कोई मज़ायका भी नहीं। वो इसे सर से लेकर पाँव तक गहरी निगाहों से देखता बोला, जिस पर अब्रिश ने एक जुड़जुड़ी ली थी। वैसे भी आप हमारी हम सफ़र बनने वाली हैं, तो अच्छा ही हुआ कि पहले ही हमारी असलियत जान गई। आपके सामने फजूल में हमें अच्छा बनने का नाटक नहीं करना पड़ेगा। वो इसके चेहरे के करीब झुकते तंजिया गोया हुआ, जिससे इसके नाक मुंह से निकलता धुआं अब्रिश के चेहरे पर पड़ते इसे सुलगाने लगा था। एक नज़र इसके चेहरे को करीब से गौर से देखने के बाद, जिस पर खौफ व वहशत के साए लहरा रहे थे, पलटने लगा। जब कुछ याद आने पर दोबारा इसके थोड़ा करीब हुआ।
और जब बोला तो इसके लहजे में ऐसी सफाकियत थी कि अब्रिश रुख तक कांप गई। और क्या कहा था आपने? दरिंदा सिफ्त और कातिल तो बस कुछ दिन इंतज़ार कर लें, बहुत जल्द आप इसी कातिल के निकाह में आने वाली हैं। इस इस दरिंदे की दरिंदगी से अच्छे से रोशनास करवाएंगे आपको। हमारी दरिंदगी सहने के लिए मजबूत बनकर आइएगा। लिटिल बारबी, ऐसे तो आप हमारा मुकाबला नहीं कर पाएंगी। इसके चेहरे के गिर्द झूलती लिट को इसके कान के पीछे उड़ेसते वो ज़ोमानी अंदाज में गंभीरता से बोलता, इसके थर थर कांपते सरापे पर एक इस्तिज़ाइया नज़र डालता पलट गया। हान बाहर गाड़ियों और गार्ड के साथ बिल्कुल तैयार खड़ा ज़ारिब का इंतज़ार कर रहा था, जब इसे वो गुस्से में बाहर आता हुआ दिखाई दिया था। इसकी आंखों में उतरी लाली और वहशत को देखते वो काफ़ी हैरान हुआ था, क्योंकि इसने इसका ये रूप ज़्यादातर घर के बाहर ही देखा था। तो फिर अचानक ऐसी क्या बात हो गई जो ऐसे खुशी के मौके पर भी इसकी आंखों में ऐसी दहशत उतरी हुई थी। लेकिन चाह कर भी वो पूछने की हिम्मत अपने अंदर मफकूद न कर पाया, क्योंकि ज़ारिब शाह ने अपने मामलात में बोलने या फिर मुदाखलत करने की इजाज़त किसी को नहीं दी थी, सवाए दादा साईं के। लेकिन इसकी ज़ात के बहुत सारे पहलू से तो अभी तक वो भी नावाकिफ़ थे। इसके करीब पहुंचने से पहले ही इसने गाड़ी का दरवाज़ा खोल दिया था, जिसमें वो अपने जहो जलाल के साथ बरिजमान होता एक बार फिर सिगरेट सुलगा गया, जिसके बाद वो भी दरवाज़ा बंद करता भाग कर ड्राइवर के साथ फ्रंट सीट पर बैठा, जिसके बैठते ही ड्राइवर ने गाड़ी स्टार्ट की थी। एक साथ कई गाड़ियाँ धूल उड़ाती हुई हवेली से निकलती चली गई। सफ़र खामोशी से तय हो रहा था जब गाड़ी में खान की आवाज़ गूंजी, सरदार साईं, आप ठीक तो हैं? अपने अंदर की सारी हिम्मत जमा करने के बाद आखिर डरते डरते इसने पूछ ही लिया था, जिसके जवाब में ज़ारिब ने इसे ऐसी नज़रों से देखा था जिससे इसकी रीढ़ की हड्डी में सनसनाहट सी दौड़ गई, जिस पर इसने फ़ौरन माजरत करते हुए अपना रुख सीधा किया और भूल कर भी दोबारा अपने हलक से लफ्ज़ न निकाला, जबकि ज़ारिब, जिसका दिमाग अब्रिश की बातों पर पहले से ही ख़राब था, इसकी मदाखलत पर इसका गुस्सा सवा नेज़े पर पहुंच चुका था। बहुत गलत किया था इस लड़की ने, जो इसके अंदर के हैवान को ललकार दिया था, जिसके जागने पर वो खुद पर से हर इख्तियार खो देता था। इसने अपने जिस रूप को अपने ख़ानदान से छुपाकर अलग रखा था, वो इससे वाकिफ़ हो चुकी थी। ऊपर से इसकी ना जो इसने बदतमीज़ी की थी, बिल्कुल नाकाबिले माफ़ी थी, जिसका अंजाम इतना बुरा हो सकता था, वो नादान लड़की कभी अपने ख्यालों में भी नहीं सोच सकती थी।
वासिम जो बहुत गुस्से में ऑफिस पहुंचा था, इसने सबसे पहले अपने पीए की बिला वजह ही क्लास ले डाली थी, जिस पर वो बेचारा तो अपनी गलती ही ढूंढता रह गया था। लेकिन इस गरीब को क्या पता किसी और की गलती की सज़ा इस गरीब को भुगतनी पड़ी है। और यही नहीं, बाकी जो जो भी इसके हत्थे चढ़ रहा था इससे बेइज्जती करवा रहा था, जबकि आज सुबह सुबह इसे इस रूप में देखकर सारे स्टाफ की सांसें खुश्क हो चुकी थी कि पता नहीं कब इनका बॉस इज़राइल की तरह इनकी रूह कब्ज़ करने के लिए पहुंच जाए और इन बेचारों को पता भी ना चले। इन सब पर अच्छी तरह अपना गुस्सा निकालने के बाद जब वो अपने ऑफिस रूम में पहुंचा तो मारूफ को पहले से वहां मौजूद देखकर इसका दिमाग हिलकर रह गया और गुस्से का ग्राफ जो थोड़ा कम हुआ था दोबारा से बढ़ गया। आप यहाँ क्या कर रही हैं मिस हसन? वो अपने गुस्से को बिना दबाए अपने लहजे में दरिश्तगी लाते चीख कर बोला, जिस पर वो अपनी जगह से एक फुट तक उछली थी। इसका दिल वासिम की दहाड़ पर सहम सा गया, लेकिन इसके साथ साथ वो थोड़ी हैरान हुई थी, क्योंकि कल इसी ने तो इसे इसके ऑफिस पहुंचने से पहले कैबिन में आने का कहा था। अब वो इस पर बरहम हो रहा था। सर, आपने ही तो बोला था मेरे आने से पहले कल ऑफिस रूम में मौजूद रहना, बस इसलिए। वो फ़ौरन अपनी जगह खड़ी होती इसे अपनी जहाँ मौजूदगी की वजह बताने लगी, जबकि इसके डर की वजह से इसके मुंह से अल्फाज टूट टूट कर निकल रहे थे। काली खूबसूरत आंखों में आंसू झिलमिलाने लगे थे और पूरा सरापा डर की वजह से थर थर कांपने लगा था, जबकि इसकी बात पर वासिम के कानों में इसके ही कल के बोले गए अल्फाज गूंजने लगे थे, जिस पर इसने सख्ती से अपनी मुट्ठियां भींची थी और साथ ही अपनी जलती आंखों को एक पल के लिए बंद करते खुद को पुरसकून करने की कोशिश की थी। अब कि जब वो बोला तो इसकी आवाज़ में पहले जैसी दरिश्तगी मफकूद थी, अलबत्ता लहजा अब भी सपाट ही था। नहीं मिस हसन, अब मुझे कोई बात नहीं करनी, इसलिए आप जा सकती हैं। लेकिन सर, आपको मेरी बात समझ नहीं आ रही कि मुझे कोई बात नहीं करनी। अब के वो दहाड़ कर बोला, जिस पर वो सर हिलाती फ़ौरन से पहले इसके कैबिन से निकलती चली गई, जबकि पीछे वासिम शाह ने अपना सेल फोन गुस्से से सामने मौजूद दीवार पे दे मारा था, लेकिन इसका गुस्सा किसी तौर पर कम नहीं हो पा रहा था। आज जो अबीहा ने इसकी तजलील की थी वो अल्फाज इसके कान में बार बार गूंजते इसके रगों पे एक जुनून और नफ़रत की लहर बरपा कर रही थी। अब वो लड़की वासिम शाह की ज़िद बन चुकी थी और इस ज़िद के चलते अपने जुनून में वो इसका क्या हशर करता, वो कभी सोच भी नहीं सकती थी। सर, आपने हमें जिस लड़की का पता लगाने को बोला था, इस फाइल में इसकी सारी इन्फॉर्मेशन मौजूद है। इसका बॉस जो अपनी कुर्सी का रुख दूसरी तरफ करके बैठा था, टेबल पर एक फ़ाइल रखते इसने इसे अपनी तरफ मुतवज्जा करने की कोशिश की थी, जिसमें वो कामयाब भी ठहरा था, क्योंकि इसका बॉस इसकी बात सुनते ही सीधा होते अपने सामने रखी फ़ाइल को उठाते इसे देखना शुरू कर चुका था, जिसे देखते ही इसके चेहरे पे एक मकरूह मुस्कुराहट आई थी। तो मेरा शक सही निकला, ये लड़की भी इसी ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती है। आर जे, मुझे ये लड़की हर हाल में चाहिए, किसी भी कीमत पर तुम्हें इसे हासिल करके मुझ तक पहुंचाना होगा। लेकिन सर, ये काम इतना भी आसान नहीं है। वो सरदार ज़ारिब शाह की बहन है, जिससे दुश्मनी मोल लेना मतलब अपनी मौत को दावत देने के बराबर है, और आप तो सीधा इसकी बहन को उठाने की बात कर रही हैं, जिसे वो अपनी ज़िंदगी कहता है। अगर इस काम में हमसे एक छोटी सी भी गलती हो गई और हम इसके हाथ चढ़ गए तो वो हमें ऐसी मौत देगा जिससे खुद मौत भी खौफ खाती होगी। सर, वो इंसान नहीं बल्कि एक दरिंदा है जो कब और कहाँ से वार कर दे कुछ पता नहीं चलता। वो डरे हुए लहजे में इसे ज़ारिब की ताकत और दरिंदगी के बारे में बता रहा था, जिसे सुनते इसका बॉस कहका लगा गया। भला इससे बेहतर ज़ारिब शाह को और कौन जान सकता था। यार आरजे, मुझे तुमसे ऐसी बुज़दिली की हरगिज़ उम्मीद नहीं थी। कुछ नहीं बिगाड़ सकता हमारा ये शाह ख़ानदान। ना बरसों पहले वो कुछ कर पाए थे, ना ही वो अब कुछ कर सकेंगे। ये ज़ारिब शाह चाहे कितना भी बड़ा दरिंदा क्यों ना बन जाए, लेकिन मेरे सामने अभी वो छोटा बच्चा ही है, इसलिए रिलैक्स रहो। जब इसके बड़े हमारा कुछ नहीं बिगाड़ पाए थे तो ये अकेला क्या कर लेगा। तुम बस इस लड़की की उठाने वाली बात करो। वो अपने चेहरे पर इस्तिज़ाइया मुस्कुराहट सजाती तंज़िया कहते हुए इसे अपना अगला हुक्म सुना गया। लेकिन सर, वो अकेला ही सौ के बराबर है, और रही बात इस लड़की को उठाने की, ये तो अब।
नामुमकिनात से है। एक वो लड़की कभी घर से अकेली नहीं निकलती और दूसरा इसकी अब शादी हो रही है ज़ारिब शाह के ही तायाज़ाद कज़न वासिम शाह से, जो खुद भी एक साइको इंसान है, जो वक्त पड़ने पर अपनों को भी नहीं बख्शता। इसकी बात सुनते इसने अपने बास को अबीहा के निकाह के बारे में बताया था, जिस पर वो एक पल के लिए चौंका, लेकिन फिर पहले से भी ज़्यादा जानदार कहका लगा गया। अभी तो मज़ा आएगा, बेवकूफ़, सोचो ज़रा कितनी बेइज्जती होगी शाह ख़ानदान की जब शादी वाले दिन बारात दूल्हे समेत दर पर खड़ी होगी और दुल्हन घर से गायब। ज़ारिब शाह की सारी अकड़ और हेकड़ी एक ही वार से निकल जाएगी, जिसके बाद वो लोग आपस में ही लड़ लड़ कर मर जाएंगे। वो मकरूह कहका लगाता इसे अपने प्लान से आगाह करने लगा था, जिसे सुनने के बाद आरजे के चेहरे पर भी एक महफूज कुन मुस्कुराहट आई थी। सारी हवेली को बरकी कमकमों और फूलों के साथ सजा दिया गया था। कई हज़ार रकबे पे बनी ये शाह हवेली, जो सादगी में भी अपनी खूबसूरती से देखने वालों को मुबहत कर देती थी, आज जगमग करती हुई लाइटों से सजी इसमें रहने वाले अफराद की खुशी का पता दे रही थी। निकाह भले ही इन लोगों का सादगी से हो रहा था, लेकिन हैदर शाह ने इतने कम वक्त में भी इंतज़ामात ऐसे किए थे जिसकी तारीफ़ करने के लिए अल्फाज कम पड़ जाएं। आज सरदार हैदर शाह के पोतों सरदार ज़ारिब शाह और वासिम शाह का निकाह था, जिसकी खुशी में आज पूरे गांव में मिठाई के साथ साथ खाना तकसीम करने का ऐलान कर दिया गया था, जिसके बाद एक भी घर में चूल्हा नहीं जला था। हवेली के लॉन में एक बड़ा स्टेज तैयार किया गया था, जिसके दरमियान में फूलों की लड़ियां लगाकर इसे दो हिस्सों में तकसीम कर दिया गया था, जो निकाह मुकम्मल होने के बाद हटाई जानी थी। दुल्हनों को तैयार करने के लिए ब्यूटिशियन को हवेली ही बुला लिया गया था, जिसने अपना काम सरखूबी अंजाम देते हुए इन्हें तैयार कर दिया था, जिनको देखने के बाद वो खुद भी हैरान थी, क्योंकि इसने इतनी खूबसूरत दुल्हनें एक साथ आज तक नहीं देखी थी।
जिनमें यह फैसला करना मुश्किल था कि ज़्यादा कौन प्यारी है। उज़्मा बेगम, नजमा बेगम के साथ अम्मा साहिब भी इनकी बलाएँ लेती नहीं थक रही थी और इनके साथ सफ़ेद फ्राक में मलबूस हल्के फुल्के मेकअप में तैयार हुई ज़र भी बहुत खूबसूरत लग रही थी। कि इस पर से नज़र नहीं ठहर रही थी, जिसकी वजह से अम्मा साई ने दोनों दुल्हनों के साथ साथ इसका सदका भी उतार दिया था कि कहीं इनकी गुलशन की कलियों को किसी की नज़र न लग जाए। लेकिन नज़र तो बहुत पहले ही लग चुकी थी। वो अलहदा बात कि वो फ़िलहाल इस बात से अनजान थी। इन सबसे फारिग होकर वो तीनों ख़वातीन ज़र को इनका ख्याल रखने की तलकीन करती बाहर चली गई थी, क्योंकि अभी कुछ देर में ही निकाह का फ़र्ज़ अंजाम दिया जाना था और साथ साथ हवेली में आते मेहमानों की खातिर तवाज़ा के लिए इनका वहाँ मौजूद होना भी ज़रूरी था। इनके जाने के बाद ज़ार इन दोनों की तरफ मुतवज्जा हुई थी, जो अब भी मुँह लटकाए ही बैठी थी, क्योंकि एक लड़की के लिए ये वक्त बिल्कुल भी आसान नहीं होता। भले ही इन लोगों ने शादी करके इसी घर में रहना था, लेकिन अपनी ज़ात के साथ साथ अपनी रूह पर भी किसी दूसरे इंसान को मुकम्मल इख्तियारात दे देना बहुत ही मुश्किल अमर होता है और इंसान भी वो जो इन दोनों को बिल्कुल भी पसंद नहीं थी। ऐसे में वो खुश दिखाई कैसे दे सकती थी, जब अंदर से इनका दिल, दिमाग और रूह ही खुश नहीं थी। क्या हुआ है तुम लोगों को? कोई अपने निकाह के दिन भी ऐसा मुंह बनाता है जैसे तुम लोग बनाकर बैठी हो? वो इनके सड़े हुए मुंह देखकर तप कर बोली, तुम लोगों को पता तुम लोग कितनी लकी हो। एक तो तुम्हें इतने प्यारे दूल्हे मिल रहे हैं, दूसरा पढ़ाई से तुम लोगों की जान छूट जाएगी। तुम लोग हर टेंशन से फ्री होकर अपनी ज़िंदगी जी सकती हो। और पता है तुम लोगों को, अब तो मुझे तुमसे जेलसी भी फील हो रही है। मेरा भी दिल कर रहा है मैं भी जल्दी दुल्हन बन जाऊं। मेरे लिए भी तुम्हारे ही जैसा प्यारा सा दूल्हा आए और मुझे दुल्हन बनाकर डोली में बिठाकर ले जाए। वो अपनी आंखें बंद करती ख्वाबदीदा लहजे में हल्का सा गुनगुना कर बोली, जिस पर इनकी हंसी छूटी थी, जिसे देखते ही वो होश में आती मुंह बना गई। क्या है, अब क्यों हंस रही हो तुम दोनों? इनके ऐसे हंसने पर अब के वो गुस्से से बोली थी, जिस पर वो एक बार फिर कहकहा लगा गई। लेकिन फिर इसके बिगड़ते तासुरात को देखते इन्होंने बामुश्किल अपने मुंह पर हाथ रखते हंसी को कंट्रोल किया था।
अच्छा अच्छा सॉरी, अब हम लोग नहीं हंसेंगे, इसलिए अपना मूड ठीक करो। अबीहा इसे मनाते हुए प्यार से गोया हुई थी, जिस पर वो भी मुस्कुराई। अच्छा ज़र पता है मैं क्या सोच रही हूँ? हाँ बोलो। अब्रिश के कहने पर वो इसकी तरफ मुतवज्जा होती बोली कि क्यों ना दादा साईं से बात करके अपने साथ साथ आज तुम्हारा भी निकाह पढ़वा दे। हाय सच्ची, पर इतनी जल्दी दुल्हा कहाँ से ढूंढ कर लाएंगे? वो इसकी बात पर खुश होती एंड में परेशानी से गोया हुई थी, जिस पर इन दोनों ने अपनी मुस्कुराहट छुपाई। यार बाहर ढूंढने की क्या ज़रूरत है, दूल्हा तो घर में ही मौजूद है, ज़ारून से शादी करवा देती है तुम्हारी। क्यों, कैसा लगा मेरा आइडिया? इसके चेहरे की तरफ शरारत से देखते आपके अबीहा बोली थी, जिसकी तायद में अब्रिश ने भी ज़ोरों शोरों से सर हिलाया था, जबकि ज़ारून के नाम पर ज़र ने बुरा सा मुंह बनाया था। कभी सोचना भी मत, मैं कभी शादी नहीं करूँगी तुम्हारे इस निकम्मे, नालायक और बदतमीज़ लाला से। इनकी बात पर इसने इनकार करते हुए अपना फैसला सुनाया था, जबकि अपने लाला के बारे में इसके नादर ख्यालात जानकर अब्रिश का मुंह बन गया था। इसके बरक्स अभी अबीहा कहका लगा गई। दूसरी तरफ ज़ारून जो अपनी बहनों को निकाह से पहले मिलने और प्यार करने के लिए आया था और इसके हालात जानकर अपनी हंसी छुपाते इसके सजे संवरे सरापे को अपनी निगाहों में समाते चुपके से इसकी फ़ोटो भी अपने फ़ोन में बना ली थी। लेकिन जब अबीहा ने इसका जिक्र किया तो एक पल के लिए इसके दिल ने ख्वाहिश की थी वो फ़ौरन से हाँ कर दी, लेकिन इसके अपने बारे में नादर ख्यालात जानकर इसके सारे अरमानों पर पानी फिर गया था। जैसे मिस ज़रमीन मूसा शाह, देखिएगा दुल्हन आप ही इस निकम्मे और नालायक इंसान की बनेगी, ये ज़ारून अरमगान शाह का आपसे वादा है। इसके खूबसूरत चेहरे की तरफ देखते ज़ारून ने खुद से वादा किया था, लेकिन किस्मत में क्या लिखा था, इससे अंदर मौजूद तीनों हस्तियों के साथ साथ वो बाहर खड़ा वजूद खुद भी अनजान था।